सो ये guys ये है Oppo A3 Pro 5G smartphone और आपको इसमें ना बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। फ़ोन का डिज़ाइन तो बहुत अच्छा लग रहा है, बट इसी के साथ आपको इसमें ना बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि आप ये जो रिंग लाइट है इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आप फ़ोन में डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक फ़ोन बंद हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक ही ऑन हो जाएगा। आप ओ ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिक कैमरा ओपन हो जाता है और आप ऐसा बंद फ़ोन में भी ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिक ही फ्लैश लाइट ओपन हो जाती है। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है रोशनी, आप सभी का Tech4Roshni में स्वागत है।
फर्स्ट फीचर्स, आपको यहाँ सेटिंग पर आना है और यहाँ एडिशनल सेटिंग पर आ जाना है। नीचे आएंगे आप यहाँ पर रिटच वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा, इसे ऑन कर लेना है। अब आप फेसबुक या फिर व्हाट्सएप में किसी से वीडियो कॉल में बात करेंगे ना तो आपकी ब्यूटी और ज़्यादा इनहेंस हो जाएगी। देखो आप इंस्टाग्राम में किसी से वीडियो कॉल में बात करते हैं तो आप फिल्टर लगाकर फेस को चिकना विकना कर लेते हैं, बट व्हाट्सएप और फेसबुक में नहीं बनता है। तो आपको यहाँ पर ये फीचर्स दिया गया है, तो आप इस फीचर्स का यूज करिएगा। अब बैक आ जाना है नेक्स्ट फीचर्स के लिए, यहाँ मिल जाएगा आपको वन हैंड मोड। यहाँ पर क्लिक करके ये ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर लेना है। अब देखो आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं और थ्री डॉट तक मेरा हाथ नहीं जा रहा, तो आपको सिंपली कुछ इस टाइप से करना है। तो यहीं से आप ये एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, मतलब कि यहाँ भी आप एक ही हाथ से अपने फोन को यूज कर पाएंगे। नेक्स्ट फीचर्स, आपको इसमें ना स्मार्ट साइड बार मिल जाता है। तो यहाँ सेटिंग पर आकर स्पेशल फीचर्स पर आना है, स्मार्ट साइड बार पर आइएगा, ये ऑफ रहेगा, इसे ऑन कर देना है। अब देखो आप होम स्क्रीन पर रहेंगे और कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये स्मार्ट साइड बार आ जाता है। यहीं से आप किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करके चला सकते हैं फ्लोटिंग विंडो की तरह, और आप कुछ इस टाइप से इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। और यहाँ आप कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो ये एप्लीकेशन हाइड भी हो जाती है और यहीं पर क्लिक करके आप दोबारा से इसे ओपन भी कर सकते हैं। तो है ना यार, ये काफी कमाल का फीचर्स, इसके लिए लाइक बनता ही है, जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट, आप इसमें ना तीन एप्लीकेशन एक साथ चला सकते हैं, मतलब कि मल्टीटास्किंग कर सकते हैं। तो किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, then अपनी ये जो थ्री फिंगर्स है उनको कुछ इस टाइप से करना है। नीचे आपको एक और एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। अब आप ये देख सकते हैं आप दो एप्लीकेशन एक साथ चला सकते हैं, एक ये वाली एप्लीकेशन हो गई और एक ये वाली। इसके अलावा आपको कुछ इस टाइप से करना है और यहाँ से भी आप एक और एप्लीकेशन ओपन कर लेना। तो इस टाइप से आप यहाँ पर तीन तीन एप्लीकेशन एक साथ यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स का, जब भी आप बच्चों को फोन देते हैं ना तो उनके लिए यहाँ पर एक स्पेशल फीचर्स मिल जाता है जो कि मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। आप ऐसा डबल टैप करेंगे तो फोन बंद हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक ही ऑन हो जाता है। तो इसके लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना होम स्क्रीन पर और यहाँ मोर पर आ जाना है। नीचे आएंगे आप डबल टैप टू लॉक, ये ऑफ है, इसे ऑन कर लेना है। और नीचे आपको डबल टैप टू वेक और टर्न ऑन, इसे भी ऑन कर लेना है। अब इससे क्या होगा, आप ऐसा डबल टैप करेंगे फोन बंद हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिक ही ऑन हो जाता है। नेक्स्ट फीचर्स का इस आप यहाँ दिखाना चाहते हैं कि आपका नेट की स्पीड कितनी है, मतलब रियल टाइम में नेट कितना चल रहा है, केबी में चल रहा है या फिर एमबी में चल रहा है, तो इसके लिए यहाँ सेटिंग पर आना है और नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर आना है। यहाँ से स्टेटस बार पर आ जाइएगा, नीचे आपको मिल जाएगी रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसे ऑन कर लेना है। अब आपका नेट कितने केबी में चल रहा है, एमबी में चल रहा है पर सेकंड में, यहाँ स्टेटस बार पर देखने के लिए मिल जाएगा। आप सिम डालेंगे ना तब ये फीचर्स काम करने लगेगा। नेक्स्ट, ऐसे ही आप दिखाना चाहते हैं कि हमारा नेट कितना यूज हुआ है, कितना बचा है, इसे देखने के लिए ना हमें ऐप पर जाना पड़ता है, बट आपको अब ऐप में जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ से बैक आ जाना है, नीचे यहाँ पर मोर सेटिंग पर आना है। यहाँ मिल जाएगा display data uses in notification drawer, ये ऑफ रहेगा तो इसे ऑन कर लेना है। अब स्टेटस बार पर ही आप देख सकते हैं कि कितना नेट यूज हुआ है और कितना नेट बचा है। और गाइस, आप जब भी नया फोन खरीदते हैं ना तो आपको यहाँ पर बैटरी का परसेंटेज नहीं दिखता है। इसे कैसे लाना है मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहाँ सेटिंग पर आकर स्पेशल फीचर्स पर आना है, जेस्चर एंड मोशन पर आ जाना है। यहाँ से स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर आएंगे, ये ऑफ है तो इसे ऑन कर लेना है। अब आप ये जो दोनों फीचर्स देख रहे हैं ना, इन दोनों को ऑन कर लेना है। इनसे क्या होगा, आपका फोन इस टाइप से बंद रहेगा, आप ओ ड्रॉ करेंगे तो कैमरा ओपन हो जाएगा कुछ इस टाइप से, और बंद फोन में आप ऐसा भी ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिक फ्लैश लाइट ब्लिंक करने लगेगी। तो कुछ इस टाइप से आप यहाँ पर ना स्मार्ट जेस्चर का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर, अभी आप ये जो रिंग लाइट देख रहे हैं इसे कैसे अप्लाई करना है, तो इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपली गूगल क्रोम में जाना या फिर आप यहाँ ऐप मार्केट पर चले जाइएगा और यहाँ से एक ऐप डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है रिंग रिंग ऐप। डाउनलोड करने के बाद पहले आपको इसकी परमिशन वगैरह दे देना है। ऐप आपको कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आप इस इंटरफेस पर पहुंच जाते हैं। ये पहले से यहाँ से ऑफ रहेगी तो इसे ऑन कर लेना है। तो आपके कैमरे में भी ये रिंग लाइट अप्लाई हो जाएगी। ये रिसाइजर होता है, आप यहाँ से लाइट के साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं और यहाँ से सही से फिट कर पाएंगे लाइट को। इसके अलावा आप इसके कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ नीचे कलर पर आ जाइएगा। ये सेगमेंट कलर रहेगा पहले तो, तो आपको सिंगल कलर कर लेना है। अब यहाँ पर क्लिक करके आपको जो भी कलर पसंद हो उसे अप्लाई कर देना है। जैसे कि हम यहाँ पर ग्रीन कलर कर देते हैं तो आप ये देख सकते हैं ग्रीन कलर की लाइट अप्लाई हो गई है। इसके अलावा आप इनमें अलग कलर, इसमें अलग कलर करके मल्टी कलर की रिंग लाइट अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, आपके पास कोई भी कॉल आती है ना तो रिंग के साथ साथ ये जो फ्लैश लाइट है वो भी ब्लिंक करेगी। तो इसके लिए आपको यहाँ डायलर पर आना है, थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग पर आ जाना है और यहाँ से कॉलिंग अकाउंट पर आना है। मोर सेटिंग पर आएंगे, ये ऑफ रहेगी फ्लैश ऑन कॉल, तो इसे ऑन कर लेना है। अब आपके पास कॉल आएगी कोई भी इनकमिंग कॉल तो रिंग के साथ साथ फ्लैश लाइट भी ब्लिंक करने वाली है। और यहाँ पर आपको एक और कमाल का फीचर्स मिल जाता है, आंसर एंड कॉल पर आइएगा, ये ऑफ है तो इसे ऑन कर लेना है। यहाँ से आपको टाइम सेट कर देना है, जैसे मैंने थ्री सेकेंड कर दी है। अब आप जब भी ब्लूटूथ या फिर ईयरफोन या फिर अदर डिवाइस इस फोन से कनेक्ट करेंगे ना, तो आपके पास कोई भी कॉल आती है तो तीन सेकेंड बाद ऑटोमेटिक ही कॉल पिकअप हो जाएगी। आपको ऐसा टच करने की जरूरत भी नहीं है।
और आपको इसमें ना ऑरा लाइट भी मिल जाती है। इसका फोटो में कैसे यूज करना है इसके लिए मैंने कैमरे फीचर्स वाली वीडियो पहले ही बना दी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, वहां से जाकर चेकआउट कर लीजिएगा।
ऐसे ही आप कान के पास फ़ोन को ले जाएंगे तो भी ऑटोमेटिक कॉल पिकअप हो जाती है। उसके लिए आपको ना कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस को कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है इस फ़ोन में। तो इनके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आना है और यहाँ एडिशनल सेटिंग पर आकर जेस्चर एंड मोशन पर आना है। नीचे आपको मिल जाएगी lift to ear to answer call, ये ऑफ है तो इसे ऑन कर लेना है। अब आपके पास कोई भी कॉल आती है, आप फ़ोन को कान के पास ले जाएंगे तो कॉल ऑटोमेटिक पिकअप हो जाएगी। Next auto switch to receiver को भी ऑन कर लीजिएगा। अब आपके पास कॉल आती है, आप लाउड स्पीकर में बात कर रहे हैं, तो जैसे ही फोन को कान के पास ले जाएंगे तो ऑटोमेटिक वो मेन स्पीकर पर ट्रांसफर हो जाएगा, मतलब कि लाउड स्पीकर बंद हो जाता है। नीचे flip to mute incoming call मिल जाती है, इसे ऑन कर लेना है। अब कोई भी आपको बार बार कॉल करके पका रहा है ना, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपली अपने फोन को कुछ कुछ इस टाइप से पलट देना है तो ऑटोमेटिक कॉल म्यूट हो जाएगी, मतलब कि साइलेंट पर चली जाती है। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, आप इसमें ना म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं कुछ जेस्चर की मदद से। तो यहाँ आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर आ जाना है, म्यूजिक कंट्रोल को ऑन कर लेना है। अब देखो आपका फोन बंद रहेगा और आप अपनी दो फिंगर से कुछ इस टाइप से करेंगे ना तो म्यूजिक पाउज हो जाएगी, जो प्ले हो रही थी ना वो पाउज हो जाएगी। और आप कुछ इस टाइप से करेंगे तो पहले के जो सॉन्ग है वो आने लगेंगे, और इस टाइप से करेंगे जो नया सॉन्ग मतलब नेक्स्ट सॉन्ग आने वाला है ना वो यहाँ पर प्ले होने लगेगा। नेक्स्ट फीचर्स, आप कुछ इस टाइप से करेंगे तो ये सारी एप्लीकेशन नीचे के साइड आ गई हैं। तो इसे करने के लिए आपको यहाँ होम पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ मोर पर आ जाना है। यहाँ से आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर पर आना है, ये ऑफ है तो इसे ऑन कर लीजिएगा। अब आप होम स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से करेंगे तो ये सारी एप्लीकेशन नीचे के साइड आ जाएंगी और यहीं से आप उन एप्लीकेशन को ओपन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, अभी ये हमारा फोन लॉक है और आप कुछ इस टाइप से करेंगे तो ये नोटिफिकेशन पैनल निकल रहा है। अगर आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशन पैनल ना निकले लॉक स्क्रीन से तो आपको यहाँ सेटिंग पर आना है, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर जाइएगा और यहाँ मोर सेटिंग पर आना। यहाँ से आपको swipe down on lock screen, ये जो फीचर्स है ना ये ऑन रहेगा तो इसे ऑफ कर देना है। अब आपका फोन लॉक रहेगा तो नोटिफिकेशन ड्रावर नहीं निकलेगा। नेक्स्ट फीचर्स जो कि काफी ज्यादा कमाल का है, आप ना व्हाट्सएप की डिलीट मैसेज को रीड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर आना है, ये हमारी पहले से ऑन है, आपकी ऑन नहीं होगी तो इसे ऑन कर लेना है। अब चौबीस घंटे की जो भी नोटिफिकेशन वगैरह रहेंगी आप ऐसा स्वाइप कर देते देख नहीं पाते हैं तो सारी नोटिफिकेशन यहाँ पर सेव हो जाएंगी, आप यहाँ से उन्हें देख सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप की जो डिलीट एवरीवन वाली मैसेज होती है ना वो भी यहाँ पर सेव हो जाती हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं।
बट आप सिर्फ 24 फोर आवर्स की मैसेज बस देख पाएंगे। अब बैक आ जाना है आपको नेक्स्ट फीचर्स के लिए। आपको यहाँ पर और भी काफ़ी कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताई थी कि ये बैटरी का परसेंटेज कैसे दिखाना है, तो यहाँ स्टेटस बार पर आ जाइएगा और ये जो बैटरी परसेंटेज है ना ये ऑफ रहेगी आपकी, तो इसे ऑन कर लेना है। तो अब आप ये देख सकते हैं बैटरी का परसेंटेज यहाँ दिखने लगा है। नेक्स्ट आप यहाँ से बैटरी के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, तो जो भी आपको पसंद हो आप रख लीजिएगा। और यहाँ से आप ना आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आती है तो नोटिफिकेशन नंबर पर आना चाहिए, आइकन पर आना चाहिए, आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, अभी मैं ये जो फोन यूज कर रही हूँ ना तो ये थोड़ा स्लो चल रहा है। हमें इसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो यहाँ डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पर आ जाना है, नीचे आएंगे आप रिफ्रेश रेट पर, ये पहले से 60 हर्ट्ज रहेगा तो आपको 120 हर्ट्ज कर लेना है। अब आपका फोन एकदम मक्खन की तरह चलने वाला है। और आपको यहाँ पर और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ से स्क्रीन कलर मोड कर सकते हैं, मतलब कि अपना जो डिस्प्ले है ना उसका कलर आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे। अगर आप नाइट में फोन यूज कर रहे हैं तो आपको आई कंफर्ट को ऑन कर लेना है, इससे जो फोन की स्क्रीन के कलर है ना वो थोड़ी शार्प हो जाते हैं, जिससे आपकी आईज में इफेक्ट नहीं पड़ता है ब्राइटनेस का, तो आप इसे भी यूज कर लीजिएगा। अब बैक आएंगे, आपको यहाँ पर और भी बहुत सारे फीचर्स मिल गए हैं, तो जो भी आपको सुटेबल लगे आप यहाँ से यूज कर लीजिएगा। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, आप इसमें ऐप हाइड कर सकते हैं, ऐप लॉक कर सकते हैं, फोटो वीडियो हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ ऐप पर आना है, यहाँ ऐप क्लोन पर आ जाइएगा। अब आप यहाँ से ऐप को क्लोन कर पाएंगे, जैसे हम स्नैपचैट को क्लोन कर लेते हैं, मतलब कि इनके आप दो ऐप बना सकते हैं। सिंपली इसे ऑन कर देना है। अब आप होम स्क्रीन पर आकर देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं दो दो स्नैपचैट मिल गए हैं। तो इस टाइप से आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सारी चीजों को आप यहाँ से डबल कर सकते हैं ऐप क्लोन की मदद से। नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहाँ सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पर आना है, नीचे आएंगे आप यहाँ ऐप लॉक पर आ जाना। यहाँ से आपको पहले इसे ऑन कर लेना है। सेटिंग पर आकर आप पासवर्ड वगैरह सेट कर देना, आपको जो भी पासवर्ड यूज करना है कर लीजिएगा। आपको टू टाइम्स पासवर्ड डालना है, यहाँ पर आप कुछ भी लिख देना चलेगा। अब उस ऐप को सिलेक्ट कर लेना है जिनमें आप लॉक डालना चाहते हैं। हमने इन ऐप को सिलेक्ट कर लिया है। अब होम स्क्रीन पर आएंगे, अमेज़न को जैसे ही ओपन करेंगे तो अमेज़न पहले पासवर्ड पूछेगा, उसके बाद ही ओपन होगा। तो कुछ इस टाइप से आप सारे ऐप में या फिर आपको जो भी अपने प्राइवेट ऐप हो उसमें लॉक डाल सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स, आप इसमें फोटो और वीडियो कैसे हाइड करेंगे, तो आपको यहाँ एल्बम पर आ जाना है, यहाँ मिल जाता है प्राइवेट, तो क्लिक कर देना है। यहाँ भी आपको पहले पासवर्ड वगैरह सेट कर देना है। देखो आप यहाँ पर अलग अलग पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं या फिर एक ही पासवर्ड आप सब जगह लगा सकते हैं। यहाँ ऐड के ऑप्शन पर आना, अब जिस भी फोटो को आपको हाइड करना है उसे सिलेक्ट कर लेना है। हमने इन्हें सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आपको ये मिल रहा है सेट एस प्राइवेट, क्लिक कर दीजिएगा। तो अभी ये जो फ़ोटो है ना वो प्राइवेट पर सेव हो गई हैं। आप यहाँ गैलरी पर आकर देखेंगे तो आपको ये फ़ोटो देखने के लिए नहीं मिलेगी। आपको देखना है तो यहाँ प्राइवेट पर आ जाइएगा और जो भी आपने पासवर्ड डाला था उसे डाल देना है, तो ये फ़ोटो आपको देखने के लिए मिल जाएंगी।
सो guys, ये रहे इस फोन के top 30 plus features. Video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हाँ, कमेंट में ये भी बताना कि इसका नेक्स्ट पार्ट लाना है या फिर नहीं लाना है। तो चलिए, आपको video पसंद आई तो प्लीज़ यार video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching this video.